हरे कृष्णा आप सभी को मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको kartikmaas में सुनी जाने वाली ganga jamuna ki kahani सुनाने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। एक गंगा थी, एक जमुना थी। दोनों बहनें एक साहूकार के खेत में से जा रही थी। जमुना ने बारह दाने जौ के खेत में से तोड़ लिए। गंगा बोली कि बहन ये तो चोरी हो गई, तुझे तो पाप लग गया। जमुना बोली कि अब कैसे उतरेगा? गंगा बोली कि बारह बरस साहूकार के नौकरी करेगी तब जाके ये पाप उतरेगा। जमुना साहूकार के यहाँ गई और बोली मुझे नौकर रख लो, चार काम छोड़कर मैं तुम्हारे सारे काम कर दूंगी। एक तो झूठे बर्तन नहीं धोऊंगी, झाड़ू नहीं लगाऊंगी, सेज नहीं बिछाऊंगी और दिया नहीं चासूंगी। साहूकार ने उसे नौकर रख लिया। बारह बरस बाद कुंभ का मेला आया। साहूकार साहूकारनी मेले में जाने लगे तो जमुना ने उन्हें एक सोने का टका दिया और बोली कि वहाँ मेरी बहन गंगा है, उसे यह टका दे देना, कह देना बहन जमुना ने भेजा है। तो वह हाथ पसार कर गोरी गोरी बाहों में हरी हरी चूड़ियाँ पहन कर ले लेगी। वे लोग वहाँ जाकर सोने का टका देने लगे तो गंगा ने हरी हरी चूड़ियाँ गोरी गोरी बैयाँ हाथ पसार कर ले ली और बोली मेरी बहन जमुना से कह देना कि अब तेरे बारह बरस पूरे हो गए, अब आ जाएगी। साहूकार साहूकारनी घर आए। जमुना से बोले कि तेरी बहन बोली कि तेरे बारह बरस पूरे हो गए, तू आ जा। यह सुनते ही जमुना सहस्त्र धारा होकर बहने लगी। साहूकार साहूकारनी को जब यह पता लगा कि जमुना माता हमारे सारे काम करती थी तो मूंदे माथे पड़ गए और सोचने लगे अब हमारे पाप कैसे उतरेगा। उधर जमुना गंगा के पास गई तो गंगा ने पूछा कि तू साहूकार साहूकारनी को धीरज बांधकर आई है या नहीं? जमुना बोली कि मैंने तो कुछ भी नहीं कहा। गंगा बोली कि उनको धीरज बांध कर आ, नहीं तो उन्हें संतोष कैसे होगा। जमुना दोनों के सपने में आई, बोली कि तुम उदास क्यों हो? वे बोली कि हमने तुम्हारे से ऊंचा नीचा सब काम कराया, अब हमारा पाप कैसे उतरेगा? जमुना बोली कि तुम्हारा पाप नहीं लगा, मैं तो अपना पाप उतारने आई थी। तुम्हारे खेत में से बारह दाने गेहूं के तोड़ लिए थे, इसलिए मुझे दोष लग गया था। तुम्हारे बारह साल काम करने से उतरा है। तुम उठो, तुम्हारा कोई दोष नहीं लगा, तुम्हारे खूब धन लक्ष्मी हो जाएगी और नित्य तुम्हारी मुक्ति हो जाएगी। हे जमुना माता, जैसे मुक्ति साहूकार साहूकारनी को दी वैसे सबको देना, हमें भी हमारे सारे परिवार को भी देना। हरे कृष्णा। kartikmaas की और कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को आज ही लाइक व सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाएंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।